अगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है ख्रिम्या सोचें आप डेटा एंट्री ऑपरेटर यानी बाबू बनना चाहते हैं या अकाउंटेंट आप टेली का अधूरा ग्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्ध्वान बनना चाहते हैं यदि आप accountant या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेधन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोस को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोस को क्रमानुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेइलिस्ट द्वारा टैली की इस वीडियो सिरीज के आज की अथ्याय में आप जानेंगे गोल्डन रूल्स ओफ अकाउंटिंग क्या हैं इससे पहले वाली वीडियो में आपने जाना कि अकाउंट क्या है और अकाउंट्स कितने प्रकार के होते हैं अब हम आपको बताएंगे कि जब कोई ट्रांजेक्शन होता है तो सबसे पहले देखा जाता है कि ट्रांजेक्शन में प्रभावित होने वाले दोनों खाते कौन से हैं और किस प्रकार के हैं और फिर कुछ नियमों के अनुसार जिने गोल्डन रूल्स ओफ अकाउंटिंग कहते हैं किस खाते को डेबिट और किस खाते को क्रेडिट करना है ये निर्ने करना होता है जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि खाते तीन प्रकार के होते हैं तो आएए पहले इन तीनों टाइप के खातों के लिए गोल्डन रूल्स ओफ अकाउंटिंग को समझ लेते हैं सबसे पहले देखते हैं व्यक्तिकत खातों के लिए नियम यानि rules for personal accounts यह नियम है पाने वाले को debit करू यानि debit the receiver और देने वाले को credit करू यानि credit the giver वास्तफिक खातों के लिए नियम है जो वस्तू व्यापार में आए उसे debit करू मतलब debit debit what comes in और जो वस्तु व्यापार से जाए उसे credit करो यानि credit what goes out nominal accounts यानि नाम मात्र के खातों के लिए नियम है सभी खर्च एवा महानियों को debit करो मतलब debit all expenses and losses और सभी आय और लाभों को credit करो यानि credit all incomes and gains अभी जो हमने golden rules बताए उनमें जो terms आई हैं उसमें से income और expenses के बारे में हम पहले ही बता चुके हैं अब हम losses और gains के बारे में बता देते हैं सबसे पहले देखते हैं हानी यानि losses क्या होते हैं जब व्यय या खर्च मतलब expenses राजस्व यानि revenue से अधिक होते हैं तो व्यय का आधिक यानि ज्यादा खर्च हानी कहलाता है जो पूंजी में व्रथी की बजाए कमी करता है इसे एक उधारन से समझ लेते हैं माल लीजे हमें revenue के रूप में 10,000 रुपे प्राप्त हुए और इस revenue को प्राप्त करने के लिए हमने 12,000 रुपे खर्च कर दिये इसका मतलब यह हुआ कि हमें 2000 रुपे की हानी हुई पूंजी पर इसका प्रभाव यह होगा कि पहले हमारी पूंजी एक लाख रुपे थी जो अब 2000 रुपे घटकर 98,000 रह गई अब लाब क्या होता है यह समझ लेते हैं जब राजस्व यानि revenue व्याय यानि expenses से अधिक होता है तो राजस्व की यह जो अधिकता है वो लाब कहलाती है यह एक प्रकार के मौदरिक प्रापती है जो व्यवसाई के व्यभार के फलशुरू प्राप्थ होती है जैसे हमें revenue के रूप में 2 लाख रुपए प्राप्ट हुए और इस revenue को प्राप्ट करने के लिए हमने 1.5 लाख रुपए खर्चा की तो इन दोनों का 50,000 रुपए का अंतर लाब यानि profit कहलाएगा पुझी पर इसका प्रभाव ये होगा कि पहले हमारी पुझी एक लाख रुपए थी जो आप 50,000 रुपए बढ़कर देड़ लाख रुपए हो गई है अब देखते हैं आमदनी यानि गेंज क्या होते हैं हमारे मुख्य व्यवसाय से प्राप्त होने वारे राजस्व को छोड़कर यादि कोई अन्य राजस्व प्राप्त होता है तो उसमें से मूल लागत कम करने के बाद जो बशता है वो गेंज कहलाता है जैसे हमारी कोई संपत्ती जिसका बही खातों में 8000 रुपए मूल ले था उसे हमने 10,000 रुपए में बेचा यानि हमें 2000 रुपए की प्राप्ती हुई ये जो प्राप्ती है वो आमदनी यानि गेंज कहलाईगी तो यहां आपने देखा कि आमदनी में राजस्व में से केवल कॉस्ट घटाई जाती है जबकि लाप निकालने के लिए राजस्व में से मूल लागत के साथ अन्य खर्चे भी घटाई जाते हैं अभी आपने इस वीडियो में Golden Rules of Accounting के बारे में जाना इसके बाद वाले वीडियो में हम इन नियमों का उप्योग करना और Manual Accounting की प्रोसेस के अंतरगत आने वाले जर्णल के बारे में बताएंगे